मैं हुसैन सुल्तान Ranbhoomi News में आपका स्वागत करता हूं। लोकसभा के चुनाव जारी है और तकरीबन तीन चरण के चुनाव हो चुके हैं। अगर हम बात करें कल्याण लोकसभा को लेकर तो यहाँ पे दो उम्मीदवार खड़े हैं, जो महायुति से डॉक्टर श्रीकांत शिंदे है और इंडिया अलायंस से वैशाली दरेकर है। और हम बात करते हैं यहाँ के जो शरद पवार ग्रुप के हैं, मुंब्रा अध्यक्ष है बबलू शेमना, उनसे बात करेंगे जिस तरीके से शहर में जो माहौल चल रहा है, चुनावी माहौल है, उसको लेकर बात करेंगे। बबलू भाई, क्या आप बताएंगे कि पिछले दिनों एक वीडियो आया था, उसमें यहाँ की पूर्व नगर सेविका, उन्होंने बताया कि उनको दोनों भी उम्मीदवार पसंद नहीं है, तो उसके अलावा जो वोटर्स है उन्होंने कहा कि अगर आप दोनों उम्मीदवार पसंद नहीं है तो आप नोटा भी कर सकते हो। तो इसको लेकर शहर में एक चर्चा का विषय बना हुआ है, उसको किस नज़रिए से देखते हैं आप?
अस्सलाम वालेकुम, नमस्कार। देखो ये लड़ ये जो लड़ाई चल रही ना, जो अभी एमपी की लड़ाई, ये आम जनता की लड़ाई है, ये सांप्रदायिक ताकतों के खिलाफ सेकुलर विचारधारा के लोगों की लड़ाई है। आज जो लड़ाई लड़ी जा रही है, ये संविधान डॉक्टर बाबा साहब अम्बेडकर ने जो जनता को जो मूलभूत हक की जो संविधान जो लड़ाई संविधान जो बनाया, उसके खिलाफ सेकुलरिज्म विरुद्ध सांप्रदायिक ताकतों की लड़ाई है। आप आपको जनता की लड़ना है, अभी जनता को हमारी ज़रूरत है। क्यों बुनियादी चीज़ चीज़ों बुनियादी जो चीज़ें हैं आज की तारीख में, जो डीजल है, पेट्रोल है, गैस का आप भाव देख लो, सोने का भाव देख लो, और हमारे रुपये का जो भाव जो आज गिरा है, तो अब वही माननीय प्रधानमंत्री, जब मनमोहन सिंह प्रधानमंत्री थे तो माननीय प्रधानमंत्री बोल रहे थे कि जब रुपए का भाव गिरता है तो प्रधान की देश की गरिमा गिरती है। तो उस टाइम तो सिक्सटी थ्री था, अब एटी थ्री हो गया। तो आज हमारे जो गरीब तबका है, शेतकरी है, शेतकरी का हम बोले थे कि हम उनकी आय दुगना कर देंगे, मगर आज शेतकरी के जो शेतकरी को जो लगने वाली चीज़ें उसका भाव दुगना किया गया है। मोटर बाइक आप देख लो, जो साठ सत्तर हज़ार की आती है वो एक लाख के ऊपर चली गई है। गैस सिलेंडर आप देख लो, ये जो चार सौ साढ़े चार सौ सब्सिडी कैंसिल कर दी गई है, हज़ार रुपये का सिलेंडर का भाव हो गया है। तो आज गरीबों जो जनता बेहाल है, यंग जनरेशन, आप बोले तो दो लाख साल में दो लाख नौकरियां देंगे, आज बेरोजगारी चरम पर है। तो लोगों को आज हमारी ज़रूरत है, हम लोगों के बीच में जाके लोगों के साथ रहे। आप लोगों को साथ में नहीं जाके सांप्रदायिक ताकतों के साथ में रह के आप लोगों को बहकाने की कोशिश करोगे तो आपको लंग, जनता भूलेगी नहीं। आपको इस वक्त ध्यान में रख के आमदार की इलेक्शन में, कारपोरेशन के इलेक्शन में आपको अपनी जगह जनता दिखा के रहेगी।
उनकी नाराज़गी ऐसी भी है कि ये दोनों उम्मीदवार उन्हें पसंद नहीं है। उनका ये कहना था कि आव्हाड साहब एक नेशनल लीडर है, सेकुलर लीडर है और हमेशा वो लोगों की आवाज़ उठाते, खास करके मुस्लिम समुदाय की, तो उनको ये टिकट देना चाहिए था। उन्होंने इसकी भी नाराज़गी जताई। कैसा देखते हैं?
कैसा है कि ये जो लड़ाई है, जो टिकट बंटवारे का है, ये तो उनके हाथ में नहीं है ना, ये पार्टी अध्यक्ष के हाथ में है। जो इंडिया अलायंस है, इंडिया अलायंस में जो बंटवारा हुआ है, जो सीट किसको गई है किसको नहीं गई है, जो पार्टी तय करेगी ना, वो तो डॉक्टर जितेंद्र आव्हाड साहब के हाथ में नहीं है। जो पार्टी जो सीट चली गई, जो सीट पहले से ही ये सीट शिवसेना की थी, तो उनका ही कैंडिडेट लड़ेगा ना, जो सीट वहाँ बंटवारे में चलेगी। आव्हाड साहब को लड़ना है नहीं लड़ना है तो वो पार्टी डिसाइड किया, अध्यक्ष डिसाइड करेगा। जब आप नेता आव्हाड साहब को मानते हैं, जब वो कैंडिडेट वैशाली दरेकर को आव्हाड साहब मानने के लिए तैयार है, तो आप क्यों नहीं मान रहे? मरता आपने, इसका मतलब है कि आप लोगों के साथ में नहीं है, आपने अपनी विचारधारा चेंज कर चुकी है। आप सेकुलरिज्म को छोड़ के सांप्रदायिक ताकतों के साथ में हाथ मिला हाथ हाथ मिला लिए। इसीलिए आप ये आपको लोगों के सामने बोलते क्यों नहीं खुल के कि हम ये सेकुलरिज्म की जो पार्टी है, जो इंडिया अलायंस के साथ में नहीं रह के, आज देख लो राष्ट्रवादी का वो जो आमदार है गायकवाड़, जो स्टेज पे बोल रहा है, सीधा सीधा मौलाना को धमका रहा है, तो इस पे आप जवाब दें। आपको जनता नहीं छोड़ेगी, आपको जनता के साथ में आप खड़े रहना चाहिए। आज की जनताओं को, आज की लोग, गरीबों को, मिडिल क्लास लोगों को, आज का हालात बहुत ख़राब है, महंगाई से लोग बे, बेजार है, बेरोजगारी से बेजार है। तो इसलिए जो सेंट्रल गवर्नमेंट की गवर्नमेंट की स्कीम है, ये तो गटर मीटर वाटर की लड़ाई नहीं है, ये मुंब्रा की अब लड़ाई नहीं है, ये तो अब हिंदुस्तान की लड़ाई है। हिंदुस्तान की जनता बेहाल परेशान है। मोदियों मोदी के पंद्रह लाख रुपया आज भी अकाउंट में नहीं आए। उसके बाद नोटबंदी, नोटबंदी में कोई पैसे वाला आपको लाइन में दिखा? गरीबी परेशान हुए ना। मैं इसलिए बोल रहा हूँ कि ये लड़ाई गरीब आम जनता की है, आम जनता के साथ में आप खड़े रहो तो आने वाले इलेक्शन, आमदार के इलेक्शन में, कारपोरेशन इलेक्शन में आप साथ में, जनता भी आपके साथ में रहे। आप जनता के हाथ में खेल खेलोगे तो जनता आपको इंशाअल्लाह ताला आमदार के इलेक्शन में और कारपोरेशन इलेक्शन सबक सिखा के रहेगी।
उनका कहीं ना कहीं इसको भी लेकर विरोध था कि दोनों उम्मीदवार अपने नहीं है। एक कहते हैं कि हमने बाबरी मस्जिद को शहीद किया और एक उनकी अभी हिमायत करते, तो किस तरीके से मुस्लिम समुदाय वहाँ पे उसको वोट करे?
देखो, जब पार्टी ने डिसाइड कर लिया, इंडिया अलायंस में जब डिसाइड किया, वरिष्ठ, जब एक तो वरिष्ठ आप नगर सेविका हो या आप कार्यकर्ता हो, जब पार्टी के जब कार्यकर्ता हो, जो पार्टी डिसाइड करेगी तो पार्टी से डिसाइड करेगी, वो पार्टी को आपको मानना पड़ेगा। आप पार्टी को नहीं मानना मानना है, आपका रास्ता रुख है, रास्ता दूसरा अपनाया है, तो क्लियर कर दो हम इनके साथ में नहीं है। हम बोल दो ना, हम सांप्रदायिक ताकतों के साथ में जाना चाहते हैं, खुलकर बोलो और लोगों के सामने बोल दो, तो लोगों के सामने मालूम तो पड़ना चाहिए ना कि हमने जिसको चुन के दिया, आज उनकी हमको जरूरत है, तो आज दो दूसरों ताकतों के साथ में जा रहे हैं। तो जनता समझदार है, जनता ना समझ नहीं है। इसका सबक आने वाले उनको कॉरपोरेशन इलेक्शन में जनता भी सिखा के रहेगी।
कहीं ना कहीं जो सभा हुई तो उनकी इस तरीके की जो बयान है वक्तव्य को लेकर आप लोगों ने उनको इस सभा से दूर रखा, उनका नाम बैनर पे नहीं, उनका नाम कहीं नज़र नहीं आया, क्या कहें?
नहीं नहीं, देखो कार्ड के ऊपर सम्मानीय सब नगर सेवकों का नाम था और सबको इनवाइट किया गया था। और अभी ये खासदार का इलेक्शन है, इसमें मान सम्मान की ज़रूरत नहीं। जब हमारे नेता डॉक्टर जितेंद्र आव्हाड साहब वहाँ जब मौजूद है तो सब नगर सेवकों को और सब कार्यकर्ताओं, सब पदाधिकारियों को पहुँचना ज़रूरी है। उसके बाद आप मान सम्मान देखना चाहते हो तो लोग समझते हैं ना कि आपको आना ही नहीं है, आप आना ही नहीं चाहते थे। आप अब नहीं आने का उसके बाद आप बोलोगे कि हमको बुलाया नहीं गया, नहीं गया, तो लोग समझ सकते हैं कि आपकी रूट, आपका रास्ता कुछ चेंज हो चुका है, इसलिए आप बहाने बना रहे हो।
तो क्या कारण हो सकता है कि और समुदाय और जो राजनीतिक पार्टी है उनका नाम था, जैसे समाजवादी और आम आदमी पार्टी, मुस्लिम लीग, और आपकी ही एक नगर सेविका का नाम नहीं है, तो कहीं कहीं ना कहीं नाराज़गी की वजह ये तो नहीं है?
नहीं नहीं नहीं, ऐसा नहीं है। ये सत, ये जो कल की जो सभा थी इंडिया अलायंस की सभा थी, तो जितने इंडिया अलायंस के जितने संगठित दल है उनको सबको न्योता दिया गया था, सबको बुलाया गया था और सब पदा उनके सब पदाधिकारी, उनके जितना नेतागण थे सब हाजिर थे और सबको निमंत्रण गया, गया था और सब निमंत्रण पे सब आए थे और किसी को नहीं भी गया तो पार्टी की लोगों की लड़ाई है ना, लोगों को इस, इस वक्त लोगों के साथ में हमको खड़ा होना है, तो इसीलिए सबको नेता नहीं, हो सकता है कि नेता नहीं भी गया हो या गया भी हो, तो आपको जनता के लिए आपको पब्लिक में आके लोगों को बताना चाहिए नहीं आप गरीबों के साथ में, आम जनता के साथ में हम भी है, अभी आप, आपको हमारी जरूरत है, हम आपके साथ है। जब तुम्हारी हमको जरूरत रहेगी तो जनता आपके साथ में रहेगी।
तो कहीं ना कहीं जैसा कि श्रीकांत शिंदे उनके कार्यालय पे जा रहे, नजीब मुल्ला उनके कार्यालय पे जा रहे, तो वो ये सब बातें शायद आप लोगों को उसकी पसंद नहीं आई, इस, इसका भी एक कारण हो सकता है।
ऐसा ऐसा नहीं है कि कैसा है कि जब आदमी विचारधारा चेंज करता है, जब अपनी पार्टी की साइडलाइन से जब हट जाता है तो नए नए हथकंडे अपनाता ही है, तो उसी का ये कि पॉलिटिकल स्टंटबाजी रहती है, वो लोगों ने दिखने में आई और लोगों ने दिखाए, तो आगे का पार्टी क्या उस पर डिसीजन लेती है, जो हम वरिष्ठ लेंगे, हम तो कार्यकर्ता है, आगे आने वाला पता चलेगा उसमें पार्टी क्या डिसाइड करती है, क्या उस पर एक्शन लेती है।
आशिन राव से बात करने पे उन्होंने बताया कि अलमास कॉलोनी में उन्होंने और इब्राहिम भाई ने इस तरीके का कोई प्रचार नहीं किया, अगर कोई प्रचार किया तो उसका सबूत दो, क्या कहेंगे?
नहीं, उस बारे में मुझे, मुझे भी कुछ पता नहीं है कि कौन सा प्रचार हुआ कौन सा नहीं प्रचार हुआ। और हमको वरिष्ठ जो है हमारे, हमारे ना हमारे आमदार डॉक्टर जितेंद्र आव्हाड साहब है, हमारे कलवा मुंब्रा विधानसभा के तो शमीम खान साहब है, हमारे सरपरस्त डॉक्टर सैयद अली अशरफ साहब है, हमारे विरोध पक्ष शानू पठान है, इनके कुछ पता होगा तो उनको बेहतर जानता है। मुझे तो इस बारे में का इल्म नहीं है और उन्होंने क्या बोले क्या नहीं बोले वही बेहतर जानते हैं या पार्टी के वरिष्ठ जानते हैं, मुझे इस बारे में पता नहीं है।
शहर में इस तरीके की एक चर्चा भी है कि डॉक्टर श्रीकांत शिंदे के सामने इंडिया अलायंस ने एक मजबूत और एक उम्मीदवार नहीं दिया है, उनका कोई प्रचार सभा नहीं हो रही, उनका कोई एक्टिविटी नहीं नज़र आ रही, क्या कहेंगे?
मैं आपको पहले ही बता रहा हूँ, ये जनता की लड़ाई है, आपको दे आने वाले 20 तारीखों में 20 तारीख को आपको देखने मिलेगा कि लास्ट हर टाइम एमपी के इलेक्शन में जो वोट ऑफ परसेंटेज जो मुंब्रा का रहता था, ये thirty five, thirty two, thirty three, मगर ये टाइम वोट पब्लिक जागरूक हो चुकी है। उनको पता चल रहा है कि हिंदुस्तान की जो हालात अभी जो चल रही है, जो जिस दौर से गुजर रही है, जो सेकुलरिज्म के नाम पे लोगों को बहका के और सांप्रदायिक ताकतों की जो ताकत बढ़ती जा रही है, लोग नहीं भूले ना, नोटबंदी नहीं भूले, कोविड का काल नहीं भूले, गौ हत्या नहीं भूले, लव जिहाद के नाम पे बच्चों को मारा गया वो नहीं भूले, शाहीन बाग नहीं भूले। तो ये सब चीज़ों बहुत सारी बातें हैं। तो आने वाले इलेक्शन में यही सब मुद्दों को लेके हम हम जनता के सामने जाएंगे और 20 तारीख को वोट मांगेंगे वैशाली दरेकर को, उनकी जो निशानी है मशाल, इस पर आप भारी तादाद आप अपना वोट दे के उसको भारी तादाद में जिताइए, लोगों से हम अपील करेंगे।
सत्तर सालों में ये सबसे अहम इलेक्शन माना जा, माना जा रहा है, तो क्या मुस्लिम वोटर से आपका आह्वान रहेगा इस मोदी लहर को रोकने के लिए?
मैं लोगों से यही अपील करूंगा कि देखो, सेक्युलरिज्म के साथ विरुद्ध में सांप्रदायिक ताकतों की लड़ाई है, इसमें आपको अपनी ताकत जो डॉक्टर बाबा साहेब अंबेडकर ने आपके संविधान में जो हक दिया है वोट का, उसका उसको आप इस्तेमाल करके अपना वोट, आप जो हिंदुस्तान की जो हालात है, जो दो कौम में लड़ाई लगा के हिंदुस्तान की जो बांटने की जो आज तब तो यही हथकंडा अपनाया जा रहा है, इसको आप मद्देनज़र रखते हुए, आप उस पर ख्याल रखते हुए आने वाले दिनों बहुत भारी तादाद में आप नीचे उतरे, आपका वोट का इस्तेमाल करिए। आप वोट नहीं दोगे तो आप अपना खुद का नुकसान करोगे। तो इसलिए आपसे निवेदन यही करता हूं कि आने वाले 20 तारीख को, 20 मई को अपना वोट इंडिया अलायंस के वैशाली दरेकर को देकर उसको वो कैंडिडेट को जिताइए और आपके बहुत सारे मसलों को वो लेके लोकसभा में, हाउस में लेके उठाएगी, ताकत से लड़ाई उठाएगी। उसके लिए हमारे डॉक्टर जितेंद्र आव्हाड साहब जिम्मेदार रहेंगे। इसलिए आपसे निवेदन करता हूं कि आपका वोट आने वाले 20 तारीख को वैशाली दरेकर को देकर उसके निशानी मशाल को देकर उसको भारी तादाद में जिताइए।
ये थे हमारे साथ में समाज सेवक और शरद पवार ग्रुप के पदाधिकारी बबलू शेमना। जिस तरीके से शहर का माहौल है और जिस तरीके की अफवाहें भी शहर में चल रही है, उसको लेकर हमने चर्चा की कि आने वाले दिनों में किस तरीके से वोटिंग होगी और लोगों में इसको वोटर्स को लेकर कितनी जागरूकता है, ये सब सामने नज़र। ख़ास करके ये इस बात पर दिया जाए कि मुस्लिम जो मुंब्रा है, जो मुस्लिम बाहुल क्षेत्र है और जहाँ पे ज़्यादा से ज़्यादा वोटिंग होना चाहिए कि आने वाले दिनों में मोदी लहर को रोकने के लिए ये अहम साबित होगा। ये थी हमारी Ranbhoomi News की खबर। इसी तरह की और भी खबरें देखने के लिए हमारे चैनल को लाइक किए, सब्सक्राइब किए और शेयर कीजिए।